नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम वैदिक गुरु में। दर्शकों, किसी ने लिखा है कि ताश के पत्तों सी सजी है दुनिया, कोई खोने के लिए है तो कोई पाने के लिए। लेकिन हम तो कहेंगे कि आप पाने की चाहत रखिए, क्योंकि जब आप चाहत रखेंगे तभी तो आप कुछ कदम चलेंगे। जी हाँ, और वैदिक गुरु कार्यक्रम है आपके साथ आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए। आज इसी प्रयास में हम लेकर आए हैं एक बार और ये कार्यक्रम। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मनमीत कौर जी, जो वैदिक एस्ट्रोलॉजर हैं। स्वागत करते हैं उनका स्टूडियो में। मनमीत जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार, thank you so much ma'am for calling me here.
जी मनमीत जी, वैदिक एस्ट्रोलॉजर हैं आप और आपके माध्यम से बहुत सारी समस्याओं का समाधान तो जानेंगे ही, लेकिन उसके पहले आपके बारे में जानना चाहूँगी, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि आप कैसे astrology की तरफ आपका झुकाव हुआ, क्योंकि आप आ, किस फील्ड के स्टूडेंट हैं मुझे नहीं मालूम। आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि आसान नहीं होता वैदिक ज्योतिष को जानना, क्योंकि एक महा अथाह सागर है ज्योतिष।
हाँ जी, बिल्कुल सही कहा आपने। अ, जो मेरे अपना लाइफ है उसमें जो मेरी एजुकेशन रही है, basically I am masters in information technology, लेकिन मुझे हमेशा से ही astrology में इंटरेस्ट था।
hmm hmm hmm
Astrology is my passion. So मेरे दिमाग में हमेशा ऐसे ही क्वेश्चन चलते रहते थे कि what is the purpose of my life, what is the purpose of my existence here.
hmm हम्म
तो इन क्वेश्चंस के आंसर मुझे कहीं से भी नहीं मिल रहे थे। तो फिर मैंने astrology को पढ़ा और धीरे-धीरे समझना शुरू किया, तो मुझे अपनी इस चीज़ का आंसर यहाँ से मिला।
जी, तो आपने गहन शोध कर लिया है आज ज्योतिष पर, और अब आपसे ये जानना बहुत उचित रहेगा कि आखिर ज्योतिष है क्या?
हम्म, देखिए, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि ज्योतिष पढ़ने से पहले हमें ज्योतिष को समझना पड़ता है।
हम्म
बेसिकली ज्योतिष है क्या कि इसमें हम किसी भी जो नेटिव है या कोई भी पर्सन है उसके हम पास्ट, प्रेजेंट या उसके फ्यूचर है उसका हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं उसके चार्ट को एनालिसिस करके। देखिए, कोई भी हमारे पास जो भी पर्सन आता है उसके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे चल रहे होते हैं कि why this is happening to me, what is the reason behind my problem, why I am suffering this in this relationship. तो इन सारे क्वेश्चंस का जो हम उनको आंसर है उसके चार्ट को डिकोड करके हम बता देते हैं। तो ज्योतिष विद्या अपने आप में ही संपूर्ण विद्या है किसी के भी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए।
जी, क्या माना जाए कि ज्योतिष का ओरिजिन कहाँ है, कहाँ से, क्या वेदों शास्त्रों का ये ज्ञान है, किस तरह से हमारे वैदिक धर्म में ये है?
बेसिकली जो ज्योतिष है वो शास्त्रों से ही हमें मिला है। जो हमारा सारा वैदिक ज्योतिष है वो पराशरी सिस्टम बेस्ड है। तो हम ज्योतिष को भी वेदांग कहते हैं, ये ज्योतिष वेदों के अंग है और हम ज्योतिष को एक नेत्र के रूप से जानते हैं और इसकी जो समझ रखता है और जो चार्ट को एनालिसिस करता है तो उसे हम ज्योतिषी बोलते हैं।
जी, यानी कहा जाए कि वो नेत्र हैं, ये ज्योतिष के माध्यम से हम वर्तमान, भूत, भविष्य सब कुछ देख सकते हैं।
हाँ जी।
तो इस तरह से हम आपसे और भी बहुत कुछ जानेंगे। अभी मैं जानना चाहूँगी कि आपके पास किस तरह की प्रॉब्लम्स लोग लेकर आते हैं? क्या ज्योतिष में हर तरह की समस्या का समाधान है?
देखिए, प्रॉब्लम्स ज्योतिषी का ऐसा है कि हमारे पास जब तक किसी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती तब तक कोई नहीं आता। जब तक किसी की भी लाइफ अच्छी चलती रहती है तो कोई भी एस्ट्रोलॉजर के पास नहीं जाता।
जी।
लेकिन जैसे ही हम अपनी लाइफ में किसी मुसीबत में फंसते हैं, किसी भी पैटर्न में हम स्टक हो जाते हैं, तो लोग एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं। जो आपने प्रॉब्लम्स पूछी हैं तो मेनली प्रॉब्लम्स में जो हमारी सोसाइटी की कॉमन प्रॉब्लम्स है, जैसे मैरिज को लेके या चाइल्ड को लेके या कोई भी लव रिलेशनशिप या कोई भी लिटिगेशन केसेस हैं, तो ऐसे तो जो क्वेश्चंस हैं वो हमेशा ही सोसाइटी में पूछे जा रहे हैं। लेकिन जो आजकल मैं आपको बताऊंगी कि जो क्वेरीज आती हैं वो बहुत ही डिफरेंट है। लोग क्या कर रहे हैं, जैसे किसी का कल मुझे कॉल आई तो कोई यूट्यूबर है तो वो पूछ रहा है कि मेरे यूट्यूबर यूट्यूब पे मेरे सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे, तो आप मुझे क्या कोई रेमेडी बता सकते हो कि जो मेरे सब्सक्राइबर बढ़ जाएं। या कल किसी स्टूडेंट ने मुझे पूछा कि मैं इंस्टाग्राम पे अपनी रील्स डाल रहा हूँ लेकिन लाइकिंग्स ही नहीं मिल रही मुझे, तो क्या इसके लिए आप कुछ कर सकते हैं। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, जैसे कुछ पेरेंट्स हैं वो बोलते हैं कि वो बहुत परेशान हैं अपने बच्चों की एजुकेशन को लेके, क्योंकि उनके बच्चे कोई फॉर्मल एजुकेशन लेना ही नहीं चाहते, तो वो क्या करें, क्या कैसे इस चीज़ का हल निकालें। और हमारी सोसाइटी में बहुत सारे अंडररेटेड टॉपिक्स हैं जिनके बारे में भी आजकल क्वेरीज आ रही हैं, जैसे कि लिव इन रिलेशनशिप है या होमोसेक्सुअलिटी के ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं।
जी, समस्याएं बहुत हैं लेकिन समाधान एक ज्योतिष है जिसके माध्यम से बहुत सारी समस्याओं का समाधान हमें मिल सकता है। क्या मनोविज्ञान और astrology एक दूसरे की पूरक है या क्या हमारा मनोविज्ञान बदल जाता है astrology के माध्यम से?
देखिए, मनोविज्ञान बदल जाता है हम ऐसे नहीं कह सकते, लेकिन ये बात बहुत हद तक सही है कि जो astrology है और साइकोलॉजी है ये दोनों ही पैरेलल काम करती है।
हम्म हम्म।
जो astrology है उसमें साइकोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है। आप ऐसे कह सकते हैं कि हम जैसे एज एन एस्ट्रोलॉजर अगर मैं देखूं कि मैं काउंसलिंग करती हूँ तो मुझे एस्ट्रोलॉजिस्ट से ज़्यादा कभी-कभी साइकोलॉजिस्ट बनना पड़ जाता है। तो जैसे इस चीज़ को अगर मैं आप एग्जांपल के तौर पे समझाऊं कि मेरे पास कोई भी क्लाइंट आ रहा है तो वो बहुत ऑलरेडी एक मुसीबत में फंसा हुआ है, उसका मन पहले से ही परेशान है, तो मुझे एस्ट्रोलॉजर नहीं बनना, पहले मुझे एज ए साइकोलॉजर और एज ए साइकोलॉजिस्ट उसको समझना है कि वो पहले से ही एक मानसिक मानसिक स्थिति में फंसा हुआ है, ऐसी परेशान है कि मैं उसको उसके क्वेश्चंस का आंसर कुछ ऐसे तो नहीं दे रही कि वो और ज़्यादा परेशान हो गया और मेरे उसके आंसर देने से उसकी जो मेंटल हेल्थ है वो और ज़्यादा ख़राब होगी। तो हमें इस चीज़ को सोच समझ कर कि किसको किसका आंसर कैसे देना है और कैसे रिफाइंड लैंग्वेज में देना है, उसको बता भी देना है, लेकिन उसकी मेंटल हेल्थ का भी हमें ध्यान रखना है। या कई बार हम साइकोलॉजी को अगर दूसरे तरीके से देखें कि जो क्लाइंट आ रहा है उसकी भी अपनी साइकोलॉजी होती है, वो भी चाहता है कि मैं जहाँ पे आया हूँ क्या मैं सही जगह पर आया हूँ, क्या मैं जिससे मिल रहा हूँ क्या वो एक सही एस्ट्रोलॉजर है। तो इससे वो क्लाइंट है, बेसिकली क्लाइंट के मन में क्या चल रहा होता है कि वो देखना चाहता है कि ये एस्ट्रोलॉजर कोई मेरे कोई भी पास्ट लाइफ का कोई भी इवेंट है उसकी इन्वेस्टिगेशन करके मुझे कंफर्म करे। तो एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर होता है वो अपने क्लाइंट की साइकोलॉजी को समझता है। वो क्या करता है कि उसके पास इवेंट कोई भी उठा करके उसको वो बताता है और अपने क्लाइंट से कंफर्मेशन लेता है। जब क्लाइंट उसको बता देता है कि हाँ कि ठीक है कि ऐसा ऐसा करके मेरी पास्ट लाइफ में बिल्कुल ऐसा घटित हो चुका है, तो इस तरह से जो एक क्लाइंट है और एक एस्ट्रोलॉजर है दोनों की बहुत ही अच्छी बॉन्डिंग बन जाती है, बहुत ही अच्छा ट्रस्ट बिल्ड हो जाता है, जिससे कि हमें फर्दर काउंसलिंग प्रोसीड करने में बहुत अच्छा रहता है।
जी, तो यहाँ पर ये कहा जा सकता है कि आधुनिक समय में लोगों का मनोविज्ञान समझकर और सॉल्यूशन देना जो आपने शुरू किया है वो बहुत ही अच्छी प्रक्रिया है, क्योंकि जब तक हम समझेंगे नहीं एक दूसरे को तब तक बात समझना भी बहुत मुश्किल होता है। आगे बढ़ते हैं, फिर से हम astrology की ओर आते हैं। मंगल दोष एक बहुत बड़ा दोष माना जाता है। क्या ये सत्य है कि कोई भी ग्रह मंगल क्या विवाह को टूटने में सहायक तो नहीं कह सकते, क्या जिम्मेदार होता है?
देखिए, आपने बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है। जो मंगल दोष है वो एक हमारी सोसाइटी में बहुत ही ओवररेटेड topic है। लोग बेवजह मंगल दोष की मैं दोष तो मैं ऐसे नहीं कहूँगी, लोग बेवजह इसके कारण परेशान हैं। अगर आप देखो कैलकुलेशन आप करके देखो कि अगर हमारी कुंडली में बारह हाउसेज होते हैं और बारह हाउसेज में पांच हाउसेज में मंगल होने से ये मंगलिक दोष बनता है। अगर तो आप कैलकुलेट करो तो ऑलमोस्ट अगर हमारे पांच हाउसेज में मंगल होने से ये मंगल दोष बन रहा है तो हमारी सोसाइटी में फोर्टी परसेंट लोग तो मंगलिक ही हो गए। तो क्या तो हम उन फोर्टी परसेंट लोगों का क्या करें, तो उनको सोसाइटी से क्या अलग कर दें? तो इसकी बजाय हमें इस चीज़ को समझना चाहिए, मंगल की एनर्जी को समझना चाहिए कि ये एनर्जी क्या है। एक्चुअली जो मंगलिक होते हैं वो लोग थोड़े से ओवर एनर्जी ओवर एनर्जेटिक होते हैं, थोड़े पैशनेट होते हैं, या हम कह सकते हैं कि वो सेक्स ओरिएंटेड होते हैं, या थोड़ी फाइटिंग स्पिरिट उनमें ज़्यादा होती है। देखो मंगल जो है, मंगलिक जो लोग हैं, ये मैं ऐसा नहीं कहती कि जो एक मंगलिक है उसकी जो शादी है वो मंगलिक से ही होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं, हमेशा ये मैच कुंडली मिलान के बाद ही करना चाहिए।
लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनकी कुंडलियों में जो मंगलीक दोष है वो ऑटोमेटिकली ही कैंसिल हो रहा होता है, लेकिन वो क्या करते हैं, अपनी सारी जो लाइफ है ऐसे ही निकाल देते हैं कि नहीं हमारी जो मैरिड लाइफ इसलिए नहीं अच्छी चल रही क्योंकि हमारी कुंडली में मंगलीक दोष है। लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर लोगों का ये सोचना है कि सिर्फ ये मंगल दोष ही मैरिड लाइफ में आपकी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो ये उनका सोचना बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमारे जो और भी बहुत सारे प्लैनेट्स हैं जो कि हमारी मैरिड लाइफ को ख़राब कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप नहीं मानोगे कि मैं अगर आपको बताऊं कि जो जुपिटर है, जी हाँ, जिसे हम देव गुरु बृहस्पति कहते हैं, जो कि मोस्ट पॉजिटिव प्लैनेट है हमारा, अगर वो भी आपकी कुंडली में वेल प्लेस्ड नहीं है तो वो भी आपकी मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशानी कर सकता है। इतनी परेशानी कर सकता है कि यहाँ तक कि आपकी तलाक तक की नौबत आ जाती है। मार्स को अगर हम कनेक्ट करें तो मार्स एक, देखिए हनुमान जी की एनर्जी है, वो वो एनर्जी तो कभी गलत हो ही नहीं सकती। मार्स को हम भूमिपुत्र कहते हैं। जो भी अगर व्यक्ति मंगलीक है और अगर उसके मंगल कुंडली में वेल प्लेस्ड है, डिग्निफाइड पोजीशन में है, तो आप सच मानिए कि ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में बहुत सारी एसेट्स बनाता है, बहुत भूमि अर्जन करता है। और अगर आप मेरा पर्सनल ओपिनियन ले कि अगर आपको लाइफ में एक बहुत ही पैशनेट, पॉजेसिव और प्रोटेक्टिव पार्टनर चाहिए, then this is the real match for you, then go for Manglik match.
जी, यहाँ पर आपने बहुत विस्तार से बता दिया कि क्या किसका मैच होना चाहिए और किस तरह से हम अगर पूरी तरह से समझकर शादी विवाह करते हैं तो बहुत सफल भी हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, कुछ मेल ले लेते हैं, हमारे पास आई हुई है।
हम्म,
ये हमारे पास भावना जी की मेल है। आ, इनकी डेट ऑफ बर्थ है 2 अगस्त 1982, मुंबई का इनका जन्म है। दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट को का इनका जन्म हुआ है। जानना चाहती हैं कि मेरे हस्बैंड, थोड़ा सा इनको शक है अपने पति पर, जानना चाहती हैं कि इनका कोई अफेयर तो नहीं चल रहा है।
ठीक है, एक मिनट डिटेल्स में फिल कर लूँ।
जी जी, एक बार और बता देती हूँ आपको। डेट ऑफ बर्थ है 2 अगस्त 1982, place of birth Mumbai, time है दो बजकर पंद्रह मिनट दोपहर का।
हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है, तो इनको अपने पति के ऊपर शक है।
जी।
ठीक है, देखिए आ, ये जो महिला है जिन्होंने अपने हस्बैंड की कुंडली भेजी है, ये एक सैजिटेरियस असेंडेंट यानी कि धनु लग्न की कुंडली है। देखिए इनके पति बहुत ही एक विवेकी, सुलझे हुए, समझदार व्यक्ति हैं। इनका जो अपने पति के ऊपर शक है वो बिल्कुल ही बेबुनियाद है, क्योंकि ये जो पर्सन है, इनके हस्बैंड है, वो अपने काम को लेके बहुत ही डेडिकेटेड है, बहुत ही ज़्यादा पैशनेट है। तो इसी कारण ये अपना टाइम अपनी वाइफ को नहीं दे पाते, जिनके कारण उनकी वाइफ में के मन में तरह तरह के ख्याल आते हैं। तो मैं ये कहूँगी कि आप अपने मन में वहम को ना आने दें, अपनी मैरिड लाइफ को ना ख़राब करें, अपनी शादीशुदा जीवन को एक बहुत ही भरोसे और यकीन के साथ आगे बढ़ाएं।
अगर आपको अपनी मैरिड लाइफ और अच्छी करनी है तो उसके लिए मैं आपको एक रेमेडी बता देती हूँ। आप हर शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की आराधना कीजिए और माँ लक्ष्मी को आप गुलाब का इत्र चढ़ाएं तो आप उससे देखिए कि आपकी मैरिड लाइफ धीरे-धीरे और भी अच्छी होती जाएगी।
तो भावना जी, यहाँ पर आपकी समस्या का समाधान हो चुका है। ज़रूरत है आपको अपना उपाय करने की और आपको बता दिया गया है कि कोई शक की बात नहीं है, आप अपना वैवाहिक जीवन आसानी से जी सकते हैं और जिस तरीके के उपाय यहाँ पर बताए जाते हैं उसको नोट डाउन करें और उनको फॉलो करें तो आपको जीवन में लाभ ज़रूर होगा। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं, जैसा कि आपने कहा कि शक है, तो क्या शक भी किसी ग्रह के कारण होता है?
हम्म।
क्योंकि एक सुचारू जीवन चल रहा होता है, सडनली ऐसा होता है कि विचार बदल जाते हैं, उसके साथ साथ जीवन भी बदल जाता है।
देखिए, हाँ जी, ये बिल्कुल जो भी हमारे रिश्ते हैं वो सारे प्लैनेट से ही रिलेटेड हैं। अगर हम ये सोचें कि कोई भी रिश्ता अगर शुरू से ही बहुत अच्छा चल रहा है तो वो हमेशा अच्छा ही चलता रहेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
जी।
ये भी हो सकता है कि हमारी मैरिड लाइफ स्टार्टिंग में बहुत अच्छी हो और बाद में ऐसे बहुत लोग हैं जिनके कि दस साल के बाद भी तलाक हो जाते हैं। और ये हमें सिर्फ एक कुंडली ही बता सकती है और एक ग्रह चाल ही बता सकती है कि आपकी जो शादीशुदा लाइफ कैसी रहेगी या आपकी शादी में कोई और थर्ड एंट्री भी कहीं पे हो सकती है। थर्ड एंट्री का मतलब है कि किसी का भी कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो सकता है। तो ये सब कुछ हमें समय-समय से अपनी कुंडली का विस्तार से एनालिसिस करवाना पड़ेगा, नहीं तो हम ओवरऑल तो देखकर ही बता देते हैं कि ये कैसे है, इसकी मैरिड लाइफ कैसे है, कैसी चलेगी और कहाँ पे जाकर कर इसको प्रॉब्लम हो सकती है।
जी मनमीत जी, आगे बढ़ते हैं और एक मेल और है हमारे पास रीना जी की, जान लेते हैं इनके बारे में भी। ये लिखती हैं कि इन्होंने बारहवीं पास कर ली है और अब आगे पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहती हैं। इनकी डेट ऑफ बर्थ है इकतीस मार्च दो हज़ार पाँच।
हम्म,
प्लेस ऑफ बर्थ इनका चंडीगढ़ है। टाइम इनका सात बजकर पंद्रह मिनट प्रातः सवेरे का जन्म है इनका।
ठीक है।
किस तरह का इनका आगे का जीवन रहेगा, क्या ये सफल हो पाएंगी बाहर स्टडी करके?
देखिए, ये एक स्कॉर्पियो असेंडेंट की कुंडली है।
हम्म, हम्म।
इनका नक्षत्र, इनका ज्येष्ठा नक्षत्र में जन्म हुआ है।
जी।
अगर हम इनकी कुंडली से देख करके चले, ये एक स्टूडेंट बहुत ही इंटेलिजेंट है और इनके फॉरेन कंट्री जाने के भी जो योग है बहुत ज़्यादा प्रबल नज़र आ रहे हैं मुझे। इनफैक्ट इनका जो बाहर जाने का जो अभी टाइम है एक्टिवेट हो चुका है, इनको बाहर जाने के लिए ट्राई करना चाहिए। और अगर ये यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करती हैं तो मेरी ये प्रिडिक्शन है कि ये भी यहाँ तक हो सकता है कि इनको स्कॉलरशिप के चांसेस भी हैं मिलने के।
चलिए, इनकी समस्या का आपने समाधान कर दिया। अगली मेल हमारे पास आई हुई है गौरव जी की। इनका जन्म है चौदह जनवरी दो हज़ार आठ का, टाइम है ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट सवेरे का इनका जन्म है। प्लेस ऑफ बर्थ दिल्ली है। जानना चाहते हैं कि मैं कौन से सब्जेक्ट लेके आगे पढ़ाई करूं। ये टेंथ पास कर चुके हैं। जानना चाहते हैं कि सब्जेक्ट्स क्या हो सकते हैं जो इनके लिए आगे का जीवन उज्जवल हो सके।
देखिए, ये आजकल की सोसाइटी में बहुत ही कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन है, क्योंकि पेरेंट्स भी वरीड होते हैं और बच्चों को भी समझ नहीं आती कि उनकी एज इतनी नहीं होती कि क्या करें, हम पीसीएम लें या हम ये पीसीबी में जाएं।
हम्म, हम्म।
तो ये आप इस चीज़ के लिए आप एस्ट्रोलॉजर, एस्ट्रोलॉजर के पास अगर जाते हैं तो आपको वो करियर काउंसलिंग बहुत ही अच्छी कर देता है। जैसे कि ये कुंडली अब जब मैंने खोली है तो एक लिब्रा असेंडेंट की कुंडली है। इनकी कुंडली में देखिए बिल्कुल स्पष्ट है कि ये अपनी लाइफ में टेक्निकल एजुकेशन ही लेंगे। टेक्निकल एजुकेशन भी इनकी कोई मेडिकल फील्ड से रिलेटेड नहीं है। इनके जो फिफ्थ हाउस में मार्स और सैटर्न की कंजंक्शन हो रही है, जो कि हमें सीधा सीधा बताती है, ये दोनों टेक्निकल प्लैनेट्स हैं कि ये इंजीनियरिंग में ही जाएंगे। इनको पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेकर के अपने करियर को आगे बढ़ाना चाहिए। और इनके लिए मैं ये भी प्रिडिक्शन कर सकती हूँ कि ये आगे जो भी इंजीनियरिंग करेंगे तो वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या इलेक्ट्रॉनिक्स या माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स की ट्रेड ले सकते हैं। और जो भी इनकी एजुकेशन होगी तो इनका प्रोफेशन भी उससे ही रिलेटेड रहेगा थ्रू आउट लाइफ। अगर आप बहुत अच्छे से बहुत अच्छे से पढ़ोगे तो आप कोई भी कंपटीशन भी क्रैक कर सकते हो और आपको बहुत अच्छी रैंकिंग आ सकती है।
जी, बहुत अच्छे आपने सुझाव दे दिए हैं और मुझे लगता है कि लोगों ने नोट डाउन भी कर लिए होंगे। आगे बढ़ते हैं अपने ज्योतिष की ओर और बात कर लेते हैं। कहा जाता है कि ग्रहों का मंत्रिमंडल भी होता है, किस तरह से ये डिसाइड होता है और कौन-कौन ग्रह किसको फॉलो करते हैं और किस तरह से असर डालते हैं लोगों पर?
हाँ जी, जो जैसे देखिए हमारा जो सोसाइटी में हम रहते हैं तो हमारे भी एक मिनिस्ट्री लेवल पे डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स है, वैसे ही ज्योतिषी में भी होता है।
जी।
इनके ग्रहों का भी एक अपना मंत्रिमंडल है। उस मंत्रिमंडल में हर एक प्लेनेट का एक डिफरेंट डिफरेंट उसको एक पद दे दिया गया है। जैसे कि जो सन है, सन को राजा का पद प्राप्त है। सन देखिए जहाँ बैठेगा वहाँ राज करेगा, वहाँ उसका किंगडम होगा, ठीक है। वो रूल्स और रेगुलेशंस है बहुत ही अपने फॉलो करवाएगा, किसी की नहीं सुनेगा। तो सन हमारा राजा का पद लेता है। देखिए अब जब राजा है तो रानी तो होगी, तो मून है तो उसको रानी के पद मिला हुआ है प्लैनेट्स की हायरार्की में। मून के बाद जो मरकरी है, मरकरी को राजकुमार का पद मिला हुआ है। मार्स है, मार्स हमारे सेनापति होते हैं, जो सोल्जर है, फाइटिंग स्पिरिट होती है उनमें। जुपिटर है वो मिनिस्टर है, हमारे देवगुरु हैं। जो वीनस है वो हमारे दैत्य गुरु हैं, वो हमारे दानवों के गुरु हैं, उनका भी मिनिस्ट्री लेवल का पद है। अगर इसके बाद हम बात करें तो सैटर्न है, सैटर्न को दास ग्रह के नाम से जाना जाता है। ये एक सर्विस ओरिएंटेड प्लैनेट है, हमारा कार्मिक रिलेशन बताता है।
दास ग्रह ये सर्वेंट को प्रिडिक्ट करता है astrology में इनका। उसके बाद अगर हम राहु और केतु की बात करें तो राहु और केतु है वो एक नॉन फिजिकल एग्जिस्टेंट प्लैनेट है। वो सिर्फ एक बेसिकली मैथमेटिकल कैलकुलेटिव पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि सारी सबको ही पता है, सभी इसके बारे में समझ रखते हैं कि राहु एक ड्रैगन हेड होता है और केतु है और उसकी जो टेल होती है। बेसिकली ये उस मंत्रिमंडल में नहीं आते, इनको हम एक पाप ग्रह के नाम से जानते हैं।
जी, तो दर्शकों यहाँ पर हम ज्योतिष की जानकारी के साथ साथ बहुत सारी बातें ज्योतिष के बारे में भी जान रहे हैं। यदि आपको लगता है आपके जीवन में कोई भी समस्या है, ज्योतिष के माध्यम से आप उसका समाधान चाहते हैं तो हमें संपर्क कर सकते हैं। नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं। आगे बढ़ते हैं मनमीत जी, अ, हमारे पास जो कुछ मेल आई हुई है उनको हम और भी लेना चाहेंगे, क्योंकि लोगों की समस्याओं का समाधान होता रहे ज़रूरी है, अ, क्योंकि ज्ञान भी ज़रूरी है और समस्याओं का समाधान भी ज़रूरी है।
हाँ जी। जी बिल्कुल।
ये मेल हमारे पास आई हुई है, इन्होंने अपना नाम तो नहीं लिखा है, शायद अपना नाम ये बताना नहीं चाह रहे।
हम्म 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 हम्म
इनकी समस्या है, लिखते हैं कि मैं 22 साल का हो चुका हूँ और अभी कुछ दिन पहले इनकी फ्रेंडशिप हुई एक लड़की से और वो छोड़कर इनको चली गई है। तो ये जानना चाहते हैं क्या इनकी गर्लफ्रेंड वापस आएगी। इनका जो जन्म है वो है 31 दिसंबर 1998 का, समय है दो, दोपहर 2 बजे का, प्लेस ऑफ बर्थ इनका मथुरा है और समस्या मैं आपको बता चुकी हूँ।
हम्म हम्म, ठीक है। हम्म हम्म हम्म।
तो देख लेते हैं कि क्या समस्या का समाधान है इनका।
देखिए, इनकी टॉरस असेंडेंट यानी कि वृषभ लग्न की कुंडली है।
हम्म, हम्म।
जो इनको ये अभी समस्या आई है, इनकी गर्लफ्रेंड छोड़ के चली गई है, तो ये एक इमोशनल मतलब टर्बुलेंस से गुजर रहे हैं। इनका जो मून है वो डेबिलिटेटेड है, यानी कि चंद्रमा इनका नीच कर का नीच का होकर के बैठा हुआ है और इनकी चंद्रमा की ही महादशा चल रही है।
जी।
तो अभी जो इनकी गर्लफ्रेंड इनको छोड़ कर के चली गई है वो वापस तो आने वाली है नहीं। तो मेरी इनके लिए यही सुजेशन रहेगी कि अपनी इस चीज़ को इतने गम में आप मत डूबिए, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़िए और अपने करियर के ऊपर फोकस कीजिए। अगर आपको लग रहा है कि आपकी इमोशन इमोशनल हेल्थ है स्टेबल नहीं हो रही, तो उसके लिए आप चंद्रमा के बीज मंत्र का जाप कीजिए। जैसे जैसे आप इस मंत्र का जाप करेंगे वैसे वैसे आप अपने गम से बाहर आते जाएंगे और अपनी लाइफ में और सक्सेसफुल होते जाएंगे।
जी हाँ, ज़िंदगी चलने का नाम है। अगर कुछ जीवन में चीज़ें छूट भी जाती हैं तो आगे बढ़ते रहना चाहिए, अ, मुझे यही लगता है।
हम्म। हाँ जी बिल्कुल।
आगे बढ़ते हैं और अ, जो चर्चा आज चल रही है astrology के बारे में, जब इस तरीके के जीवन में मुकाम आते हैं, जैसा कि अभी हमने अ, मेल पढ़ा कि उनकी गर्लफ्रेंड उनको छोड़कर चली गई हैं, क्या ये शुक्र का प्रभाव होता है? जैसे शादी के बाद तो मान लिया जाता है कि अगर हस्बैंड वाइफ में नहीं बन रही है तो कहीं ना कहीं शुक्र जिम्मेदार है। क्या इस तरीके के जब केसेस होते हैं उसके लिए भी शुक्र जिम्मेदार होते हैं?
अ, हाँ जी बिल्कुल, अगर कोई भी रिलेशनशिप की अगर बात करें तो उस उसके लिए शुक्र ही एक ओनली प्लैनेट है जो हम देखते हैं।
हम्म।
लेकिन देखिए आफ्टर मैरिज है जो हमारा शुक्र है वो एक्टिवेट होता है। बट अगर आजकल की आप लाइफ को लेकर के चलेंगे कि अगर जो बच्चे हैं वो बिफोर मैरिज भी सेक्सुअली एक्टिव होते हैं तो उनका शुक्र है वो एक्टिवेट हो जाता है। शुक्र अगर आपकी कुंडली में ठीक होकर के बैठा होगा, उच्च का होकर के बैठा होगा या किसी भी, भी पाप प्रभाव में नहीं होगा, तो आपको ऐसे रिलेशंस में कभी भी फेलियर नहीं मिलेगी, आप हमेशा सक्सेसफुल रहोगे, कोई भी आपको इमोशनल प्रॉब्लम नहीं होगी, तो आपके रिश्तों में आपको सफलता मिलती हुई नज़र आएगी। लेकिन अगर शुक्र की स्थिति अच्छी नहीं है तो फिर आपको through out life, before marriage बोल लीजिए चाहे आप आफ्टर मैरिज बोल लीजिए, आपको कुछ ना कुछ रिश्तों में परेशानी हमेशा आती ही रहेगी। आप अपने शुक्र को हमेशा अच्छा रखिए, उसको अच्छा रखने के लिए आप अपनी सोसाइटी में फीमेल की रिस्पेक्ट कीजिए, आप लड़कियों की रिस्पेक्ट कीजिए, आप कन्या पूजन कीजिए, तो इससे आपका शुक्र है वो हमेशा ही आपको अच्छे फल देता रहेगा।
जी, आगे बढ़ते हैं। astrology में एक उपाय होता है स्टोन्स पहनने का।
हम्म।
देखा ये जाता है कि जब किसी को बताया जाता है तो वो आजीवन के लिए पहन लेता है। कितना प्रभाव होता है स्टोन्स का? क्या एक स्टोन जो बता दिया जाए वो आजीवन पहनना चाहिए?
हाँ जी, देखिए स्टोन्स की अगर हम बात करें तो हमें सबसे पहले तो ये समझ लेना चाहिए कि हम स्टोन पहनते क्यों हैं और ये स्टोन हमारी लाइफ में काम कैसे करता है। अगर हमने कोई भी एक स्टोन पहन लिया है तो हम उस स्टोन की, मतलब जिस प्लैनेट से वो रिलेटेड है, वो प्लैनेट की एनर्जी को हमेशा अपने साथ रख रहे हैं। या आप इस चीज़ को ऐसे समझ लीजिए कि जो स्टोन है वो एक एंटीने की तरह काम करता है कि जैसे कि एंटीना सिग्नल को कैच करके नेटवर्क पकड़ लेता है और हमारा जो है कार्यक्रम चल पड़ता है, वैसे ही क्या करता है, प्लैनेट होते हैं वो जो स्टोन होते हैं वो प्लैनेट से अपनी एनर्जी को कनेक्ट करते हैं और उसके रिजल्ट को एम्पलीफाई करके हमें उसके रिजल्ट देते हैं। स्टोन्स के लिए भी अगर मैं आपको बताऊं, देखिए स्टोन्स हैं, इनकी भी दो टीम्स होती हैं। ये आपस में कुछ जो प्लैनेट्स हैं वो आपस में मित्र होते हैं, कुछ जो प्लैनेट्स हैं वो आपस में शत्रु होते हैं और कुछ प्लैनेट्स हैं वो आपस में न्यूट्रल होते हैं। जो मोस्टली कॉमन सीन मैंने लाइफ में देखा है या मैं डेली रूटीन में लोगों के देखते हैं कि लोग क्या करते हैं, वो एक ही हाथ में दो स्टोन्स डाल लेते हैं और वो दो स्टोन्स होते हैं जो वो आपस में एंटी टीम के होते हैं। आप ये सोचिए कि अगर आप अपने हाथ में दो प्लैनेट के स्टोन आपने ऐसे डाले हुए हैं कि जो आपस में दोनों ही शत्रु हैं, तो वो आपस में ही लड़ते रहेंगे, तो आपके लिए वो क्या काम करेंगे।
तो इसके लिए आपको जो भी स्टोन्स हैं वो हमेशा एक प्रोफेशनल समझे सुलझे हुए एस्ट्रोलॉजर से ही डल-, डालने चाहिए, उसकी सुजेशन से ही डालने चाहिए, नहीं तो स्टोन्स आपको पॉजिटिव रिजल्ट भी दे सकते हैं और नेगेटिव रिजल्ट भी दे सकते हैं। इसके लिए मैं एक एडिशनली आपको अनुराधा जी यह बताना चाहूँगी कि जो स्टोन्स हैं, तो अगर हम स्टोन्स की बात करें तो जो लोग स्टोन्स को अफोर्ड नहीं कर सकते तो वो क्या करें?
जी। हम्म।
तो वो उनके लिए मेरा ये सुजेशन है कि हमारे जो क्लासिक्स हैं, हमारे वेदास हैं, उनमें हमें बहुत अच्छे मंत्र दिए गए हैं हर एक प्लेनेट के लिए। तो हमें चाहिए कि हम उन मंत्रों का, उन बीज मंत्रों का उच्चारण करें और उनकी एनर्जी के साथ जुड़ें। तो जब हम मंत्रों का उच्चारण करते रहते हैं तो धीरे-धीरे उनकी एनर्जी है वो मैनिफेस्ट होती रहती है और वो प्लैनेट्स हैं वो हमें अपने अच्छे रिजल्ट और बढ़ा करके दे देते हैं और अपने बुरे रिजल्ट्स हैं उनको कम कर देते हैं। तो इस तरह से हम मंत्रों से भी बहुत अपने प्लैनेट से अच्छे रिजल्ट ले सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हमें हमेशा ही महंगे महंगे स्टोन्स डालने हैं, ये कोई लोग है अफोर्ड कर सकता है, कोई नहीं कर सकता। यहाँ तक कि मैं ये भी कहूँगी कि हर एक प्लैनेट है वो एक नक्ष-, नक्षत्र से जुड़ा है। ये जो astrology है या हम इनको अपनी नेचर से भी जोड़ते हैं, हर एक प्लैनेट है एक नक्षत्र से रिलेट करता है और एक नक्षत्र है उसका एक प्लांट भी होता है। अगर आपको आप अपना जो उस जो भी आपका नक्षत्र का लॉर्ड है उस प्लांट की अगर आप पेड़ों की, उन पेड़ों की जड़ें भी धारण करें ना, वो भी आपको स्टोन जितना ही असर देती हैं। ये बिल्कुल ही सस्ता और टिकाऊ उपाय है।
बहुत ही रोचक यहाँ पर आपने जानकारी दी है कि किस तरह से जड़ें भी हैं जो हमारे यहाँ जड़ी बूटियाँ कही जाती हैं, उनका उपाय भी हम कर सकते हैं। और आपको दर्शकों अगर लगता है कि आप स्टोन्स नहीं धारण कर सकते हैं तो आपको बता दिया गया है कि मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं। आप बीज मंत्रों का उच्चारण करके आप अपने जीवन को जैसा चाहें वैसा ढाल सकते हैं, क्योंकि ज़रूरत अगर आपको है तो आपको एक कदम आगे बढ़ाना ज़रूर होगा। और उसके लिए नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं, आप फ़ोन कर सकते हैं, अपनी हर समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और जैसा कि आपने कहा कि बहुत सारे ग्रह जो होते हैं शत्रु और मित्र होते हैं, तो यहाँ पर आ, मैं जानना चाहूँगी कि कौन सा ग्रह किसका शत्रु है, कौन सा मित्र है, ताकि जिन लोगों ने ऑलरेडी पहन रखे हैं कुछ स्टोन्स वो समझ सके, अगर हमसे संपर्क नहीं कर पा रहे हैं तो कम से कम उन तक ये ज्ञान ज़रूर पहुँचे।
हाँ जी, देखिए जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ये जो एक टीम्स होती हैं इनकी भी अलग-अलग, कि एक जो है आपस में वो फ्रेंडली प्लैनेट्स हैं, कुछ प्लैनेट्स हैं वो आपस में एनिमी हैं और कुछ आपस में शत्रुता रखते हैं और कुछ न्यूट्रल हैं। जैसे कि जो सन, मार्स और जुपिटर, आप इनको ले लीजिए, ये आपस में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है, आपस अपने एक दूसरे के लिए बहुत अच्छे से खड़े होते हैं, आप इनकी फ्रेंडशिप बहुत अच्छी है। और लेकिन इनकी जो ओपोजिशन में है, ये वीनस है, मरकरी है, ये इनकी इनके साथ नहीं बनती। लेकिन जो दूसरे अगर हम बात करें कि दूसरी टीम है, जो इनकी टीम बी है, उसमें जो सैटर्न है, मरकरी है, और ये आपस में इनकी बहुत ही घनिष्ठ मित्रता है। तो ये हमें कोई भी जैसे इनका कोई भी हम एनालिसिस निकालते हैं तो बेसिकली प्लैनेट्स की कि क्या इनकी नेचुरल फ्रेंडशिप है, क्या इनकी टेम्परेरी फ्रेंडशिप है, या और भी आगे फर्दर ज्योतिष में हम बहुत अच्छे से आंकलन करके किसी रिजल्ट के ऊपर पहुंच पाते हैं।
जी, एक समस्या और होती है, जैसा मंगल दोष होता है वैसा ही काल सर्प दोष, जिससे लोग भयभीत रहते हैं। मैं जानना चाहूँगी क्या होता है ये और क्या है निवारण?
देखिए, जो काल सर्प दोष है ये भी मंगल दोष की तरह है। इसमें ज्योतिषी में लोगों को बहुत ही ज़्यादा डराया जा रहा है आजकल की लाइफ में। अगर जो मैंने अपने गुरुओं से पढ़ा है या जो भी हमारे शास्त्रों में जो vedic astrology में है, काल सर्प दोष की कहीं भी लिखा नहीं गया, उसे कहीं भी इसकी चर्चा नहीं होती। लेकिन फिर भी आजकल आप किसी के पास जाओगे तो लोग आपको बड़ी आसानी से बता देते हैं कि काल सर्प दोष है। बेसिकली काल सर्प दोष होता क्या है कि जब राहु और केतु के बीच में सारे प्लैनेट्स आ जाते हैं तो उसको काल सर्प दोष कह दिया गया है। और इसके आगे आगे लोगों ने बहुत उसके नाम बना लिए हैं कि ये अनंत काल सर्प दोष है, अगर ये बारहवां टाइप का काल सर्प दोष है तो ये शेष नाग काल सर्प दोष है, ये और ज़्यादा डेंजरस है। लेकिन अगर हम astrology में देखते, vedic astrology में देखते हैं तो काल सर्प दोष की कोई भी जगह नहीं है।
जी, तो दर्शकों, यहाँ पर हमने आपका पूरी तरह से मार्गदर्शन करने की कोशिश की और हमें लगता है कि हम सार्थक सफल प्रयास हुए होंगे और इस प्रयास में जो कुछ कमी रह गई होगी वो ज़रूर हम आगे के कार्यक्रम में पूरी करेंगे ताकि आपका जीवन सहज, सरल और सुगम हो सके। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। मनमीत जी, आपसे कहना चाहूँगी कि आप स्टूडियो में आई, इतनी अमूल्य जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Thank you, thank you so much.